50 के दशक में दोस्तों आपने कई कलाकारों को देखा होगा जिन्होंने बहुत नाम कमाया। आज हम बात करेंगे jeevan की, जिनका नाम Omkar nath भी है। इन्होंने 50 के दशक में तकरीबन 50 से ज्यादा बार Narad Muni का किरदार निभाया है। उन्होंने बॉलीवुड में खूब नाम कमाया और एक से बढ़कर एक फिल्म सुहाग, जॉनी मेरा नाम में काम किया। jeevan को उनके नेगेटिव रोल के लिए खासतौर पर जाना जाता है। हालांकि अपने बीच अब वो नहीं है, लेकिन उन्होंने एक्टिंग से छाप छोड़ी है। आज हम आपको उनके जीवन की दास्तां के बारे में बताएंगे। jeevan का जन्म 24 अक्टूबर 1915 श्रीनगर में हुआ। जब वे 3 साल के थे तब इनके सर से इनके पिता का साया उठ गया था और कुछ समय के बाद इनकी मां ने भी अलविदा कह दिया। अब अगर बात करें इनकी जिंदगी के बारे में तो jeevan 18 साल की उम्र में ही घर छोड़कर मुंबई आ गए थे और मुंबई में थोड़ी कठिनाइयों के बाद इन्होंने मोहन स्टूडियो में काम करना शुरू कर दिया। इनका काम रिफ्लेक्ट पर सिल्वर पेपर चिपकाने का था। ये काम करते करते उन्हें फिल्म Fashionable India में काम करने का मौका मिला। फिर 9 2 11, कोहिनूर, चांदनी चौक जैसी फिल्मों में काम किया जिसे Mohan Sinha ने बनाया। फिर एक से बढ़कर एक फिल्में अमर अकबर एंथनी, धर्मवीर में अपने नेगेटिव किरदार को बेहतरीन तरीके से प्रस्तुत किया। इनकी आखिरी फिल्म इंसाफ की मंजिल, जिसे रामानंद प्रसाद और ब्रजभूषण द्वारा निर्देशित किया गया। इनकी पत्नी का नाम किरण था। इनके दो बेटे हैं जिनका नाम गुलशन कुमार और Kiran Kumar है। इन्होंने अपनी एक्टिंग से दमदार मुकाम हासिल किया। 10 जून 1987 को वे इस दुनिया से अलविदा हो गए। दोस्तों, आपको 50 के दशक के jeevan कैसे लगे हमें कमेंट करके जरूर बताएं।